Hello everyone, myself Arif Hala. तो दोस्तों Chart Reading की सीरीज़ में आज हम समझेंगे Sideways Market के बारे में कि Sideways Market क्या होती है। और दोस्तों ये Sideways Market किसी भी ट्रेडर को बिल्कुल भी पसंद नहीं होती, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा सबको बोर करती है। आप इसे Sideways Market कहो, चोपी मार्केट कहो, रेंज बाउंड मार्केट कहो या कंसोलिडेट मार्केट कहो, ये सारे ही चीज़ एक ही है। अब दोस्तों सही से समझते हैं कि ये Sideways Market होती क्या है। इसके पहले के पार्ट में हमने समझा था ट्रेंड के बारे में कि कितने टाइप के ट्रेंड होते हैं, up trend, down trend and sideways trend. अब यहाँ से हम शुरू कर रहे हैं उन तीनों ट्रेंड को डिटेल में समझना। आज इस वीडियो में साइडवेज को समझेंगे और उसके आने वाले दो वीडियोज़ में अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड को सही से समझेंगे और उन्हें ट्रेड कैसे करना है वो भी समझेंगे। और आज इस वीडियो में Sideways Market को समझ के ये भी समझेंगे कि Sideways Market को हमें ट्रेड कब करना होता है, कैसे करना होता है। देखिए, आपने जब कभी भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस सीखा होगा, आपको ऐसा ही कुछ दिखाया गया होगा। आपको एक लाइन ऐसे दिखाई गई होगी, ऊपर नीचे एक लाइन ड्रॉ होगी और आपको यही बताया गया होगा कि ये पॉइंट सपोर्ट है, ये पॉइंट रेजिस्टेंस है। जब तक प्राइस इसके अंदर घूमती रहती है, प्राइस एक रेंज में होती है। जब ये पॉइंट टूटता है प्राइस और ऊपर जाती है, ये पॉइंट टूटता है प्राइस और नीचे आती है। अब देखिए, जब भी प्राइस ऊपर जा रही होती है तो हम क्या कहते हैं कि बायर्स एक्टिव है, बायर्स स्ट्रॉन्ग है, बायर्स प्राइस को ऊपर ले जा रहे हैं। जब भी प्राइस नीचे आ रही होती है हम कहते हैं कि सेलर स्ट्रॉन्ग है, सेलर्स एक्टिव है, सेलर्स प्राइस को नीचे लेके जा रहे हैं, शॉर्ट सेलिंग कर रहे हैं। पर यहाँ पर क्या होता है, ना बायर्स स्ट्रॉन्ग होते हैं ना सेलर स्ट्रॉन्ग होते हैं। यहाँ पर कुछ डिसाइड ही नहीं हो पाता है मार्केट को ऊपर जाना है या मार्केट को नीचे जाना है। ऊपर जाती है तो थोड़ा ऊपर जाती है, फिर एक पॉइंट से नीचे आ जाती है, नीचे जाती है तो थोड़ा सा नीचे जाती है, फिर एक पॉइंट से ऊपर की तरफ चली जाती है। मतलब कि एक रेंज बना लेती है, उस रेंज के, उस बॉक्स के बाहर ही नहीं निकल पाती है। काफ़ी सारा समय वो एक बॉक्स में ही रहती है। अब टाइम फ्रेम की बात हमने इससे पहले के वीडियो में कर ली है कि ये कोई भी टाइम फ्रेम हो सकता है, एक मिनट से लेकर एक महीने तक का कोई भी टाइम फ्रेम ये हो सकता है। अब जब भी Sideways Market होती है, यहाँ पर कहा यह जाता है कि इस पर्टिकुलर इंडेक्स कह लो, स्टॉक कह लो, फ्यूचर, कॉल, पुट, कुछ भी कह लो, यहाँ पर लोगों का ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है ट्रेड करने में। मतलब कि ना बायर स्ट्रॉन्ग है, ना सेलर स्ट्रॉन्ग है, ना बायर्स एक्टिव है, ना सेलर्स एक्टिव है। मतलब कि लोगों का इंटरेस्ट यहाँ पर कम है ट्रेड करने में, तभी तो प्राइस एक ही जगह पे है, ऊपर नीचे हो रही है, एक कोई भी ट्रेंडिंग मूव नहीं दे रही है। जब भी यहाँ पर बायर्स या सेलर स्ट्रॉन्ग हो गए तो प्राइस एक डायरेक्शन में जाएगी, मतलब कि वहाँ पर लोगों का इंटरेस्ट आएगा ट्रेड करने में, ऊपर की तरफ या फिर नीचे की तरफ। तो जब भी ऐसा कुछ होता है, इस तरह प्राइस एक रेंज में आ जाती है, तो कहा जाता है यहाँ पर किसी भी बड़े प्लेयर का इंटरेस्ट ही नहीं है, वो यहाँ पर एंटर ही नहीं हुआ है। छोटे बड़े रिटेलर है वो प्राइस को ऊपर नीचे कर रहे हैं। क्योंकि जब भी मार्केट में बड़ा मूव आता है, एक ट्रेंडिंग मार्केट होती है, अचानक से बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल ऊपर की तरफ बनती है, अचानक से बड़ी बड़ी रेड कैंडल नीचे की तरफ बनती है, ऐसा कुछ होता है, तो वो रेड कैंडल, वो ग्रीन कैंडल, वो बड़ी बड़ी ट्रेंडिंग मूव आप और मैं नहीं ला सकते, वो लाते हैं मार्केट में बड़े बड़े प्लेयर। और ऐसी ट्रेंडिंग मार्केट नहीं होती, ऐसी रेंजिंग मार्केट होती है। तब कोई बड़े प्लेयर मार्केट में है ही नहीं, तब आपके और मेरे जैसे रिटेलर ही पार्टिसिपेट यहाँ पर कर रहे हैं जो मार्केट को कोई बड़ा मूव दे ही नहीं सकते। अब यहाँ पर इस रेंज बाउंड मार्केट में क्या होगा, कोई पर्टिकुलर दो लेवल पर आके मार्केट अटक जाएगी, ऊपर जाएगी तो एक पॉइंट से उसे रेजिस्टेंस मिलेगा, नीचे आएगी तो एक पॉइंट से उसे सपोर्ट मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस में डिटेल में हम नहीं जाएंगे क्योंकि वो सारी चीज़ें आपको पता होगी सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होता है। यहाँ पर हम सिर्फ इसको रेंजिंग मार्केट को समझेंगे और ये रेंज क्यों होती है, कब टूटती है, कैसे टूटती है, कब कंफर्मेशन मिलती है कि ये रियल ब्रेकआउट है, रियल ब्रेकडाउन है, उन सारी चीज़ों पर ही हम यहाँ पर फोकस करेंगे और उसके बाद उसे ट्रेड कैसे करना है और उसके अंदर भी हम कैसे ट्रेड करते हैं उस चीज़ों को समझते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस को अभी के लिए एक लाइन में समझ लेते हैं। देखिए सपोर्ट वो पॉइंट होता है जहाँ से बायर्स एक्टिव होते हैं और जिस पॉइंट के नीचे प्राइस नहीं जाती और वहाँ से फिर से बाइंग आती है। रेजिस्टेंस वो पॉइंट होता है जहां से सेलर्स एक्टिव हो जाते हैं, वहां से सेल करना शॉर्ट करना शुरू कर देते हैं और प्राइस उस पॉइंट से फिर से नीचे आ जाती है, जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं। अब ये मतलब कि कोई कंफर्म नहीं है कि प्राइस नीचे आई है तो पाँच सौ रुपये एग्जैक्ट पाँच सौ से ही ऊपर चली जाएगी, ऊपर गई है तो पाँच सौ पचास से ही एग्जैक्ट नीचे चली आएगी। नहीं, एक वहाँ पर जोन होता है, कोई एक लाइन नहीं होती, एक जोन होता है। नीचे की तरफ पाँच सौ से पाँच सौ पाँच या पाँच सौ दस तक का लेवल होता है, वहाँ से ऊपर जा सकती है। ऊपर की तरफ पाँच सौ पचास या पाँच सौ साठ तक का एक लेवल होता है, वहाँ से वो नीचे आ सकती है। कोई एग्जैक्ट पॉइंट को आपको पकड़ के नहीं बैठ जाना है कि पाँच सौ पर आई तो अब तो यहाँ से ऊपर ही जाएगी, नहीं, पाँच सौ चार से भी ऊपर जा सकती है या फिर पाँच सौ के थोड़ा नीचे आकर फिर भी ऊपर जा सकती है। तो इन बातों को आपको सही से ध्यान में रखना होता है। अब देखिए रेंजिंग मार्केट का, Sideways Market का भी ये बिल्कुल मतलब नहीं होता कि ये दोनों पॉइंट पर टच करके ही वो आएगी, बीच में कहीं नहीं घूम सकती। क्योंकि रेंजिंग मार्केट का मतलब देखिए हम ऐसा ही समझते हैं कि ऐसा कुछ आ जाएगा हमारे सामने, दो पॉइंट टच हो गए फिर उसके बीच में रहेगी, ऐसा नहीं होता। देखिए इस तरह भी एक रेंजिंग मार्केट में, Sideways Market में हो सकता है। ज़रूरी नहीं कि ऊपर के पॉइंट को वो टच करेगा ही, वो थोड़ा सा नीचे आकर भी यहाँ पर आ सकता है। मतलब कि Sideways Market के अंदर भी एक Sideways Market छोटी सी बन सकती है, ऐसा भी होता है। तो सपोर्ट से प्राइस ऊपर गई है तो आपको ये मान नहीं लेना कि अब ये रेजिस्टेंस को टच करके ही आएगी। रेजिस्टेंस के नीचे आई है तो आपको ये मान नहीं लेना कि ये सपोर्ट तक तो जाएगी ही जाएगी, कहीं से भी वो ऊपर नीचे होके थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके वो वहाँ से रिवर्स कर सकती है। अब दोस्तों Sideways Market का मतलब हमें पता चल गया हो कि Sideways Market का मतलब क्या है, तो अब इसे ट्रेड करना सीखते हैं दो तरीके से। इसे ट्रेड करने के दो तरीके हैं, एक तो Sideways Market के अंदर भी हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं और दूसरा इसके ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पर करते हैं जो ज़्यादातर लोग करते हैं। अब दोस्तों इसके अंदर अगर हमें ट्रेड करना है तो हमें थोड़ा एक्सपीरियंस्ड होना चाहिए, मतलब कि हमें चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने पहली बार आज ही इस चीज़ को सीखा है और कल जाके आप इसे ट्रेड करने लगे, तो आपको ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन का वेट करना चाहिए तभी ट्रेड करना चाहिए। हाँ, पर आप पचास सौ पाँच सौ बार ये चीज़ों को देख चुके हो, ऑब्जर्व कर चुके हो, फिर अगर आप एक रेंजिंग मार्केट में भी ट्रेड करते हो तो वहाँ से भी आप प्रॉफिट कमा सकते हो।
पर अगर आपको इन चीज़ों का पता नहीं, सिर्फ आज मतलब मान लीजिए कि ये वीडियो आपने अभी देखा और कल जाके ट्रेड करने लगे रेंजिंग मार्केट के अंदर, Sideways Market के अंदर, तो वहाँ पर डेफिनेटली स्टॉप लॉस हिट होगा, वहाँ पर प्रॉफिट नहीं मिलेगा। पर हाँ, काफ़ी समय हो चुका है, काफ़ी बार इन चीज़ों को ऑब्जर्व कर लिया है, तो आप ज़रूर कर सकते हो। एंड यहाँ पर एक पॉइंट देखिए, आप देखिए यहाँ पर एक Sideways Market चल रही है, पर आप देखिए क्या ऊपर के पॉइंट को टच करके सीधा नीचे आ रही है, क्या नीचे के पॉइंट को टच करके सीधा ऊपर जा रही है। देखिए यहाँ से आई, फिर एक साइडवेज चला गया, एक बॉक्स में निकल के दूसरे बॉक्स में आ गई, फिर थोड़ा सा ऊपर गया रेजिस्टेंस तक, फिर एक बॉक्स में से निकल के दूसरे बॉक्स में आ गई यहाँ पर। तो इस तरीके से भी होता है। और यहाँ पर इनके ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पर भी हम ट्रेड कर सकते हैं, पर जब इस तरह बॉक्स में से निकल के दूसरे बॉक्स में आ जाती है तो वहाँ पर ट्रेड करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। तो ऐसी मार्केट में बिल्कुल ट्रेड नहीं करना चाहिए। अब आपको लग सकता है कि यहाँ पर तो ब्रेकडाउन हो गया तो और नीचे जानी चाहिए, नहीं, पर यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है तो यहाँ से सपोर्ट लेके फिर से वो उसी बॉक्स के अंदर आ सकती है। तो इन सारी चीज़ों को आपको हायर टाइम फ्रेम पर देखना होगा, आपको चार्ट को इस तरह माइक्रो लेवल पर देखना होगा, तो आपको ये सारी चीज़ें दिखेंगी और पता चलेगी। अब देखिए, अगर आपको Sideways Market को ट्रेड करना है, ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन को वेट नहीं करना है, अगेन टाइम फ्रेम में कंफ्यूजन मत करना, जो भी टाइम फ्रेम ओपन करोगे सब जगह आपको वो मिल जाएगी। आप किस टाइप के ट्रेडर हो उस हिसाब से अपनी टाइम फ्रेम को आप चूज कर सकते हो। देखिए यहाँ पर अगर रेंज बहुत ही बड़ी है Sideways Market की तो यहाँ पर अंदर भी आप ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ पॉइंट मिल सकते हैं, कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिल सकता है। पर रेंज बहुत ही छोटी है, आपने बाय किया और अगली ही मिनट मान लो वहाँ पर ऊपर रेजिस्टेंस आ गया, आपने सेल किया, अब अगली ही मिनट में नीचे आपको सपोर्ट दिख रहा है, बहुत ही छोटी बहुत ही नैरो रेंज है, तो वहाँ पर कोई मतलब ही नहीं है उसके ब्रेकआउट का वेट करना चाहिए। पर रेंज अगर बड़ी है तो आप सपोर्ट पे बाय करके वेट कर सकते हैं कि रेजिस्टेंस तक आपका टारगेट होना चाहिए। रेजिस्टेंस तक जाएगा नहीं जाएगा वो हमें नहीं पता, पर हम वहाँ पर अगर हमारे डायरेक्शन में जा सकता है तो स्टॉप लॉस को ट्रेल करके जो कुछ भी मिलता है उसे ले सकते हैं। पर उसके लिए आपके पास थोड़ा एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऐसे ही मतलब आपको जब आप मतलब नए नए हैं, आप इन चीज़ों को सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, तब आपको रेंजिंग मार्केट में बिल्कुल भी ट्राई नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर डेफिनेटली आपका लॉस ही होगा। अब देखिए आपके पास कुछ ऐसी Sideways Market है तो यहाँ पर आप कहाँ बाय करोगे, कहाँ सेल करोगे, कुछ हो ही नहीं सकता। यहाँ पर आपको वेट ही करना है, एक कंफर्मेशन के साथ ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो जाए उसके बाद आप ट्रेड करोगे। पर अगर आपके सामने कुछ ऐसी मार्केट है जिसकी रेंज बड़ी है तो यहाँ पर आप सपोर्ट पे बाय करके डेफिनेटली वहाँ पर अपनी पोजीशन प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ बना सकते हो और जो कुछ भी आपको वहाँ पर मिलता है आप वहाँ पर अचीव कर सकते हो। पर एक छोटी सी रेंज में कभी ट्रेड नहीं करना चाहिए। तो जब भी आपको बड़ी रेंज वाली Sideways Market मिलती है तो वहाँ पर आप ट्रेड कर सकते हो। अब दोस्तों इसके ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन के बारे में समझते हैं कि इसका ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन कब होता है। और जो चीज़ हमें सबसे ज़्यादा पसंद है, मतलब कि एक trending market, higher high higher low, lower low lower high वाली मार्केट, मतलब या तो ऊपर जा रही है या तो नीचे जा रही है, वो मार्केट इसके बाद ही आती है, इसके पहले नहीं आती, क्योंकि ये होता है उसके बाद ही वो होता है। अब ये बहुत ही बोरिंग होता है, यहाँ पर हमें वेट करना होता है। पर दोस्तों जितना स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेट होता है उतना ही स्ट्रॉन्ग उसके बाद हमें एक ट्रेंडिंग मार्केट मिलती है। वो कहते हैं ना, जितना बड़ा संघर्ष उतनी ही बड़ी सक्सेस। यहाँ भी जितनी ही स्ट्रॉन्ग Sideways Market होगी उसके बाद जब उसका ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा या फिर ब्रेकआउट फेल्यूलर भी होगा, उसके बाद वैसा ही एक स्ट्रॉन्ग मूव हमें देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर एक और ज़रूरी बात कि ये Sideways Market एक चार्ट पैटर्न भी है अपने आप में, मतलब कि इसे रेक्टेंगल कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जब अप ट्रेंड में ये Sideways Market हो जाती है, बन जाती है, जैसा कि हमने वो पिछले फेजेस में समझा था जो चार फेजेस थे, तो यहाँ पर जब ये अप ट्रेंड में बनती है तो इसे बुलिश रेक्टेंगल कहा जाता है और ये माना जाता है कि इसके बाद इसका ब्रेकआउट ऊपर की तरफ होता है। और जब ये डाउन ट्रेंड में बनती है तो इसे बियरिश रेक्टेंगल कहा जाता है और ये माना जाता है कि ये ट्रेंड को कंटिन्यू करेगा क्योंकि रेक्टेंगल एक कंटिन्यूएशन पैटर्न है, तो उसके बाद वो डाउन ट्रेंड ही जाएगा। पर दोस्तों रियल मार्केट में ये हर बार नहीं होता। अप ट्रेंड में Sideways Market बनेगी, रेक्टेंगल बनेगा, उसका ब्रेकडाउन नीचे की तरफ हो जाएगा। डाउन ट्रेंड में Sideways Market बनेगी, उसका ब्रेकआउट ऊपर की तरफ भी हो जाएगा। तो ऐसा अगर आपने कहीं भी सीखा है कि रेक्टेंगल बनने के बाद, मतलब अप ट्रेंड में Sideways Market होगी, रेक्टेंगल बनेगा, उसके बाद वो ऊपर ब्रेकआउट देगा और आप पहले से बाय करके बैठ जाओ, ये कभी मत करना। डाउन ट्रेंड में रेक्टेंगल बनेगा, बियरिश रेक्टेंगल, उसके बाद उसका ब्रेकडाउन नीचे की तरफ ही होगा, अब पहले से ही डाउन साइड में बाय करके बैठ जाओ, ऐसा कभी भी मत करना, क्योंकि रियल मार्केट में ये नहीं होता। बुक्स में देखोगे तो ऐसा मिलेगा आपको कि अप ट्रेंड में रेक्टेंगल बन रहा है तो ब्रेकआउट ऊपर हो सकता है, डाउन ट्रेंड में रेक्टेंगल बन सकता है तो ब्रेकआउट नीचे की तरफ हो सकता है, मतलब कि ब्रेकडाउन नीचे की तरफ हो सकता है। पर ये हर बार यहाँ पर लाइव मार्केट में नहीं होता, इसका ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कहीं भी हो सकता है, अप ट्रेंड में बने या डाउन ट्रेंड में बने, कहीं भी ऊपर नीचे ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो सकता है। तो इस बात को सही से ध्यान में रखना। अब दोस्तों ब्रेकआउट के लिए हमने ये सीखा होता है कि सपोर्ट रेसिस्टेंस है, यहाँ पर इस रेसिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ, जिस कैंडल ने इसका ब्रेकआउट किया यहाँ पर ब्रेकआउट हम मान लेंगे, यहाँ पर एंट्री ले लेंगे, इसके नीचे अपना स्टॉप लॉस सेट कर देंगे। पर ये नहीं करना होता, क्योंकि काफ़ी बार यही ब्रेकआउट ब्रेकडाउन जो होते हैं वो फेक और फेल्यूर ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन होते हैं। तो एक प्रॉपर एंट्री लेने के लिए आपको क्या करना है, जब भी ब्रेकआउट होता है वेट कर जाना है थोड़ा सा। वेट करने के बाद जब भी ये रिटेस्ट करता है, रिटेस्ट का ब्रेकआउट होता है ना, वहाँ पर आपको एंट्री लेनी है और यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस को आपको सेट कर देना है। इसके बाद बहुत ही कम चांसेस हो गए कि ये आपका ब्रेकआउट फेक होगा, ये रियल ब्रेकआउट ही ज़्यादातर निकलता है, हर बार नहीं निकलेगा, रिवर्स तो हो जाएगा कभी ना कभी, कभी ना कभी, मतलब कि ये फेक भी हो सकता है, रिटेस्ट के ब्रेकआउट के बाद भी फेक हो सकता है, क्योंकि उसके साथ और चीज़ें भी देखनी होती है। अगर हायर टाइम फ्रेम पे चेक करोगे तो ऊपर एक और रेसिस्टेंस है तो वहाँ से भी रिवर्स हो सकता है।
पर रिटेस्ट का ब्रेकआउट होता है उसके बाद आप मान लीजिए 10 में से 7-8 बार आप सही ही जाओगे। ये सब ना लोगों को बहुत ही बोर लगता है कि एक तो यहाँ पर इसके ब्रेकआउट का वेट करो, ब्रेकआउट होने के बाद रिटेस्ट होने दो और रिटेस्ट के ब्रेकआउट का भी वेट करो। तो अगर आप एक सेफ एंट्री लेना चाहते हैं तो आपको ये करना होगा। अगर आप स्टॉप लॉस को देना चाहते हो कि चलो अगर स्टॉप लॉस जाता है तो जाने दो, तो ले लो पहले एंट्री, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम होगी तो वो आपको ही होगी, किसी और को कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। पर अगर एक सेफ एंट्री लेना चाहते हो तो ब्रेकआउट होने दो, ब्रेकआउट का भी ब्रेकआउट होने दो, मतलब कि ब्रेकआउट के बाद जो रिटेस्ट होता है उसका भी ब्रेकआउट होने दो, उसके बाद एंट्री लो। जहां भी रिटेस्ट का लास्ट स्विंग लो बना है वहां पर अपना स्टॉप लॉस सेट कर दो, वो एक प्रॉपर और कंफर्मेशन के साथ एंट्री होगी और हायर चांस रहेगा कि ट्रेड आपके डायरेक्शन में ही जाएगा। अब दोस्तों टारगेट की बात की जाए तो ये माना जाता है कि जो इसकी रेंज होती है, मान लीजिए कि ये 20 पॉइंट की रेंज है, तो जहाँ से भी ब्रेकआउट होता है वहाँ से आपको 20 पॉइंट का अपना मैक्सिमम टारगेट रखना है। उसके बाद आप ट्रेल कर लो, मतलब कि उतना, मतलब नॉर्मली उतना मिल जाता है। कभी कभार ऐसा होता है कि थोड़ा कम मिलता है, पर नॉर्मली जितनी इसकी रेंज होती है उतना मैक्सिमम टारगेट रख लो। उसके बाद उस टारगेट को बुक करना चाहो तो बुक कर लो, या फिर ट्रेल करना है तो ट्रेल कर लो, पर उतना टारगेट रखना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर निफ्टी 50 में आप देखिए क्या हुआ, यहाँ पर एक रेंज बन गई थी 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। अगले दिन मार्केट फ्लैट ओपन हुई, उसके बाद ऊपर जाने लगी और पहली ही 15 मिनट की कैंडल में ब्रेकआउट दे दिया। अब यहाँ पर लोगों को लगा होगा कि यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया है तो बहुत ही बड़ी तेज़ी यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी और काफ़ी सारे रिटेलर यहाँ पर फंसे ही होंगे। पर देखिए ये ब्रेकआउट फेल निकला यहाँ पर। उसके बाद आप देखिए क्या हुआ। तो दोस्तों जब भी ब्रेकआउट फेल्यूलर होता है उसके बाद आपको बहुत ही ओपोजिट साइड एक बहुत ही बड़ा ट्रेंडिंग मूव देखने को मिल सकता है। और ये ब्रेकआउट अगर रियल होगा तो उसके बाद भी आपको ऊपर की तरफ भी एक ट्रेंडिंग मूव इस तरह देखने को मिल सकता है। पर जैसा कि दोस्तों हमने समझा था, जब ये ब्रेकआउट हुआ उसके बाद दोस्तों आप देखिए इसे रिटेस्ट कहा जाता है। देखिए यहाँ तक हम रिटेस्ट मान लेते हैं, पर जब भी ये लेवल निकल जाता उसके बाद अगर हम बाय करते तो यहाँ पर हम फंसते नहीं, तो उसके बाद चांस थे कि ये निफ्टी 50 ऊपर ही जाता। पर आप देखिए यहाँ पर रिटेस्ट हुआ, रिटेस्ट का ब्रेकआउट हुआ ही नहीं, तो उसके बाद ब्रेकआउट फेल्यूलर हो गए और मार्केट नीचे की तरफ ही आने लगी। तो दोस्तों जब भी इस तरह रेंजिंग मार्केट हो जाती है, उसका ब्रेकआउट होता है, रिटेस्ट का ब्रेकआउट होता है, उसके बाद एंट्री लोगे तो कम चांस से आप फंसोगे। पर तुरंत ही ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पर एंट्री लेने लगे तो काफ़ी बार होगा ऐसा कि मतलब हाँ काफ़ी बार होगा ऐसा कि तुरंत एंट्री ले लोगे, वो रिटेस्ट करेगा ही नहीं और मार्केट ऊपर चली जाएगी और आप देखते रह जाओगे। पर अगर आपको एक सेफ एंट्री लेनी है तो आपको रिटेस्ट के ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन को वेट करना है, तो आपको एक सेफ और अच्छी एंट्री मिल सकती है, आपका स्टॉप लॉस भी छोटा हो जाता है और आप एक कंफर्मेशन के साथ एंटर करते हैं। पर मान लीजिए इस तरीके के ब्रेकआउट पर आपने एंट्री ले ली है और ऐसा कुछ हो गया और वहाँ पर आपने स्टॉप लॉस भी नहीं लगाया तो आपकी क्या हालत होगी। तो ज़्यादातर बार जब ब्रेकआउट फेल्यूलर होगा तो या तो प्राइस फिर से अपने बॉक्स के अंदर आ जाएगी, या फिर ऐसा कुछ मतलब कि आप देख लीजिए ऐसी ट्रेंडिंग मार्केट ऑपोजिट साइड चली जाएगी और वहाँ पर अगर उस ट्रेड में आप हैं तो आपको भारी भरकम लॉस हो सकता है। तो हमेशा एक कंफर्मेशन के साथ एंट्री लेनी चाहिए। और कभी भी कहीं भी ट्रेड करते हैं तो रिटेस्ट का जब ब्रेकआउट होता है उसके बाद ट्रेड लेना आपके लिए बेहतर होगा।
उस तरीके से आपको कंफर्मेशन के साथ एंट्री मिलेगी और आपका स्टॉप लॉस भी वहाँ पर छोटा हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर ये रिटेस्ट करने आया, पर रिटेस्ट का ब्रेकआउट कभी हुआ ही नहीं और फिर से ये इसी रेंज के अंदर आ गए। निफ्टी फिफ्टी में तो मतलब वो बहुत नीचे चली गई थी, पर यहाँ पर आप देखिए ये फिर से इसी रेंज में आ गया। अब ये यहाँ पर ये बॉक्स बन गया, इसकी रेंज थोड़ी बड़ी हो गई। अब यहाँ से लेके यहाँ तक का ये बॉक्स बन गया है। अब इसके ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पर हम ट्रेड कर सकते हैं या फिर अंदर हमें ट्रेड करना है तो हमने पहले सीखा उस तरीके से हम अंदर ट्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी sideways market, choppy market, ranging market, rectangle कहो, कंसोलिडेशन फेज कहो, कुछ भी कहो, इससे इस तरीके से समझा जाता है, इस तरीके से ट्रेड किया जाता है। अंदर ट्रेड करना है तो कैसे करना है और ब्रेकआउट के बाद ट्रेड करना है तो कैसे करना है, क्या स्टॉप लॉस रखना है और क्या आपका आपको वहाँ पर टारगेट रखना है, उन सारी चीज़ों को हमने यहाँ पर समझा। जब भी कोई Sideways Market होती है तो आप समझिए कि वहाँ पर लोगों का इंटरेस्ट नहीं है, ना बायर्स का ना सेलर्स का। जब भी वहाँ पर कोई बड़े प्लेयर की एंट्री होगी वहाँ पर आपको एक ट्रेंडिंग मार्केट देखने को मिल सकती है और काफ़ी बार लोगों को फंसाया भी जाता है, मतलब कि फेक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन को वहाँ पर बता के। पर अगर आप रिटेस्ट के ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पर एंट्री लोगे तो बहुत ही कम चांस होंगे कि उस ट्रेड में आप फंस सकते हो। तो दोस्तों अब इसके आगे के वीडियो में हम वो समझेंगे जो इसके बाद शुरू होता है, मतलब कि हायर हाई हायर लो का structure, lower low lower high का स्ट्रक्चर, जो सबको बहुत ही पसंद होता है और उसी मार्केट में बहुत ही अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है अगर उसे हम अच्छे तरीके से ट्रेड करना सीख जाएँ तो। एंड और एक बात दोस्तों कि जब भी आप एक रेंजिंग मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं, मतलब सपोर्ट पे बाई कर रहे हैं, तो सपोर्ट पे कोई बुलिश पैटर्न बननी चाहिए। मतलब कि मान लीजिए हैमर बन गई है तो हैमर पर ट्रेड लेके हैमर के नीचे अपना स्टॉप लॉस सेट करके आप अपना टारगेट ऊपर तक रख सकते हैं। अगर रेजिस्टेंस पे शॉर्ट कर रहे हैं तो वहाँ पर मान लीजिए कि कोई मतलब कि हैंगिंग मैन बन गई, कोई शूटिंग स्टार पैटर्न बन गई, तो वहाँ पर ट्रेड करना है। ऐसे ही आपको ये नहीं कि मतलब सपोर्ट के पास आया बाय कर लूँ, यहाँ पर रेजिस्टेंस के पास आया सेल कर दूँ, ऐसा मत करना। कोई कैंडलस्टिक को साथ में लेके चलना। एंड जब भी ब्रेकआउट ब्रेकडाउन होता है तो वो भी कोई कैंडलस्टिक पैटर्न के साथ होना चाहिए, कोई बुलिश कैंडलस्टिक के साथ, कोई बियरिश कैंडलस्टिक के साथ। सो I hope दोस्तों you like this video.